बैटरी बैकप बैटरी यह कैसी चीज जो उतर ने उतर दी रहती है जितना हम चार्ज करेंगे उतना वह यूज करके उतरेगी उसकी भी कोई जिंदगी है तो हम उसी जिंदगी को बढ़ने वाले कुछ सेटिंग करके फोन की इसेटिंग सिर्फ मुई आयलियन डिवाइस के जिन फोन में मियु आयलियन इंस्टॉल है मतलब शाओमी के डिवाज में जिन में मियु आयलियन इंस्टॉल है इसमें वर्क कर जाएगा तो कुछ सेटिंग बात ने आला हुट तो वह सेटिंग आप करोगे तो आपके जो लॉक्डाउन में जो बैटरी की प्रोब्लेम है बार बार चार्ज करनी पड़ दी वह थोड़ी सी कम हो जाएगी तो कुछ सेटिंग्स है तो वीडियो को इन तक देखते रही है चैनल पर जाद हो सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए और चलिए शुरू करते हैं तो पहले हम चलते सेक्यूरिटी एप्ल आपको mobile data off रखना है या on रखना है लॉक करने के बाद फोन को तो अगर आपको फोन लॉक हो जाने गाद आपको data यूज नहीं करना बैग्राउंड मोबाइल डेटा का तो आप इसे simply 5 मिनिट 10 मिनिट 30 मिनिट आपको जो चाहिए मेनी मानों तो आप 5 मिनिट कर रख सकते आपका phone का mobile data automatically off हो जाएगा और जैसे आप फिर से उसका unlock करोगे तो वापस mobile data on हो जाएगा तो इसी कुछ सेटिंग से तो आप इसे कर सकते हो इसके बाद क्लियर कैसे मतलब बैक्राउंड में जो activity चल रहे होती वह जो कैसी सेव करती फाइल से अपने फोन में तो हम यहां स इसे क्लियर कर सकते फोन को लॉक करने के बाद यहां पर वन मिनिट का भी ऑप्शन आपको वन मिनिट के बाद भी आप कर सकते हो लेकिन आपने रिस्प कर करना अगर आपका कुछ इंपोर्टन्ट है तो चला जाएगा दूसरा पॉइंट आता है यहां पर बैटरी सेवर का है तो यह पर आपको एक ऑप्शन मिनता है में ऑप्शन जो और रहता है पहले से तो अगर आप यह आप यह आप करते हो तो आपकी बैटरी बैकप बहुत मतलब बहुत जादा आपको बैटरी सेव तीखेगी बैटरी बहुत से होगी इससे तो इसको करने करने कर आपको याप याप देख सकते हूं रिस्ट्रिक्ट द एक्टिविटी ओफ सिस्टीम एप्स फ्रीज एपस इन द बैग्राउंड यह जो कुछ लिखा याप यह सारा इस यह फंक्शन ओन हो जारे हैं आपको देखने को मिलेगा इस इसके बाद निच्छे आपको schedule बीड जाएज हो जाए सकते हैं तो यहाप इनिच्छे मिलता है यह पतरी से अपत्र तो हैं तुको इसमें जाने करने में आपको इंडिएयल के लिए अलग अलग फेर्षुक पाड़ेगा तेंग मैं दिखां आपको प्ते सारी के लिए यह सिलेखे करता है तो आप इस fiance कर सकते हुआ कि इसे जैसे बैटरी काफी सेव हो जाएगी तो इस तरह से आप जो अप्लिकेशन को नहीं रखना चाहते बैग्राउंड में उस तर उसे आप रिस्ट्रिक कर सकते हो बैग्राउंड अक्टिविटी को मिलती है अब एक सेटिंग बेसिक है तो यह बेसिक यह कि अगर आप वाल पेपर रखते हो इस फोन में तो उससे भी बैटरी डरी ज्यादे देखने को मिलती है अगर आप लाइव वाल पेपर युज़ करते हो तो मेरी मान और वह एक डार्क वाल पीपर रखो बैग्रांड मे जो मतलब ब्लैक ब्ल्यू अगर डार्क कलर में रखो तो इससे आपकी आइस्ट्रेंड भी मतलब हांखों पे ज़्यादा जोरूब भी नहीं पड़ेगा और बैटरी भी काफी कम यूज होगी और एक सेटिंग आपको बता देता हूँ और जो है डिस्प्ले में तो यहाँ पर सिंप्ली आपको डार्क मोड का अन करते हैं जैसे आप अन करोगे सारा डार्क हो जाएगा तो इससे भी बैटर काफी से होती है तो यह हो गई सेटिंग तो गई में फिल अलिसे और दो डार्क मोड को इसका सेटिंग में जाना आपको नीचे आना या पे चेरिंग में और नीचे आना आपको यहां पर पोटेबल में तो यहां पर को हैं आपको आपको यह और रखना है टर्न आफ फॉट्सपोट ऑटमैटिक लिए अगर आपने अगर उसने डिस्कनेक कर दिया तो लेकिन अगर आफ रहेगा तो उसने अगर होट्सपोट को डिस्कनेक कर दिया आपने उसके फोन से आपको अपने आपको यहां पर साउंड और वाइब्रेशन में किया कुछ सेटिंग्स मिलती है वाइब्रेशन की वाइब्रेट फॉर कॉल्स और वाइब्रेट इन साईलेंट मोड अगर आपके फोन पे ज्यादा कॉल्स अगर रहाते तो फोन ज्यादा भाइब्रेट भी होता है और नीचे के जो बटन सो थे हैप सेब्लेदेवेर उस साफ आफ कर दीजे सिदा और यह भी रखना है आफ कर सकते हो इसे भी कि इसके बैक आना है और यहाँ पर पासवड और सिकुरिटी में आना आपको यहाँ आपको दिखाएगा लोकेशन तो यहाँ पर अगर आप Snapchat वगरा यूज करते हो Snapsend वगरा करने के लिए तो Snapchat आपका का लोकेशन बैकराउंड में लेता है अगर आप यूज करते हो तो आपको दिखा नहीं कि लेकिन वहाँ अपकर सकते हो आपको आपकोन Android 10 में यह लेकिन इस फोन में भी Android 10 की अपडेट दी नहीं यह वालों ने तो यह काफी जुगाड़ करके चलना पड़ेगा इसके अधाना आपको एडिशनल सेटिंग में यहां पर एक सेटिंग छुपी होती है एकसिसिबिलिटी में तो आपको मिलेगा रिमूव एनिमेशन अगर आपको बहुत ही मतलब ज्यादा बैटरी रखनी फोन में बहुत कम बैटरी बची और आपको बनने होने देना आप फो आपके से सिधा ब्लिंक और शो होता है तो इस तरह से आप कर सकते हो बैटरी बचाने के लिए तो यह बेटर सोलीशन है बैटरी सेव करने का इसका नीचे आपको उसके ऊपर एडिशनल सेटिंग के उपर आपस को दिखेगा इसमें आपको पर्मिशन में और यहां पर आप स्टार्ट तो यह पर बहुत सरे अप्लिकेशन जो होते वह आटो स्टार्ट हो जाते हैं तो अगर आपकी फोन में पहले से आटो स्टार्ट है तो इसे आफ कर दीजिए जैसे फेस्बूक वाटसप जो भी है वाटसप तो नहीं होता लेकिन फेस्बूक शायद होता है तो आप उसे आफ कर सकते हैं पर पार्टनर नेटफ्लिक्स तो अभी में फिलली से आफ करता है नेटफ्लिक्स में यूजी नहीं कर रहता तो क्या फाइदा इसको आंद रखे तो इससे आप जिन अप्स को और ने वहाफ कर सकते हो अपनी हिसाप से यह बड़ी है सोलूशन है इसे आप कर लिए औहीं यहां अपर अप्शन नीचे आने आते रहना है और यहां आपर विंडों आनिमेशन स्केल तो मैंने वह जो सेटिंग पर आनिमेशन आफ तो पूरा अनिमेशन आफ कर देता है अगर आप इस सेटिंग का यूज करते हो तो आप काफी हत्त किसे जो की स्पीड होती उसे कम कर सकते तो यहां पर देख सकते हो काफी फास्ट ओपन होता है तो इससे आपको मज़ा भी आएगा कि फोन पास्ट वर्क हो रहा है और बैटरी भी बच जाएगी आपकी कुछ हद तक तो यह भी एक सेटिंग यह आपको पता होगी शायद इसके बाद नीचान आपको और एक बेस्ट सेटिंग है लेकिन आप इसे तभी यूज़ करना जबी आपके पास बहुत ही कम बैटरी बची है तो आपको आना है उपन करना इसे और बैग्राउंड में आपको कितनी प्रो प्रोसेस कर दोगे तो आटोमेटिक लिए बैग्राउंड में जो चल रहा है वह सिधा ओफ हो जाएगा कुछ दिखाएगा निया आपको तो अगर आपको एक दो प्रोसेस चार तक मिलते आपको तो चार तक आप रख सकते हो जितना चाहिए उतना तो इसे भी बैटरी आप वह काफी बेटर फॉन से तो यह थी सेटिंग्स कुछ बैटरी सेविंग के लिए मिवाइल लें डिवाइस के लिए तो आपको वीडियो पसंद आए योगी वीडियो पसंद आती तो लाइक कीजिए मिलता हो इसी से अगले इंट्रेस्टिंग उड़े में तब तक के लिए गुद्बाइ टेक केर